ओम नमाशिवाय शावन माश सुक्ल पक्ष बुद्धवार पंचमीति थी दिन भर लगी रहेगी चंद्रमा हस्तिनी नक्षत्र में साम चार बजे तक चलते रहेंगे ततपस्चार चित्रा नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे थस्तिनी नक्षत्र के नक्षत्र स्वामी चंद्रदेव हैं आज के जन्मे जातक सुंदर यसस्वी धार्मिक परोपकारी धनी और बुद्धिमान होते हैं ऐसे जातक मेहनती, कुशल कारे करता, सफल ब्यापारी, धार्मिक ग्रंथों के जानकार, मौलिक कारे करने वाले, परिश्रम से उन्नती करने वाले, स्वाभिमानी और उच्च भिलासी भी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहाच चंदरमा और बुद्ध की इस्थिती अनकूल रही, तो पूर्ण सफल होंगे चंदरमा आज दिन भर कन्या राशी में ही चलते रहेंगे, जिसके राशी स्वामी बुद्ध देव है शावन सुकलपक्ष पंचमी नागपंचमी के नाम से बिख्यात है इस बार नागपंचमी के दिन सरवार सिध्धी योग बन रहा है जो की बहुत ही शुह माना गया है नागपंचमी पर पूजा का शुह महुर्थ सुबह साड़े साथ बजे से रात्री नौ बजे तक बना रहेगा साथी साथ अगर किसी की कुंडली में कालसर्प दोष है तो नागपंचमी के दिन पूजा करने से दुस्प्रभाव में कमी आती है कालसर्वदोस के दुस्प्रभाव को दूर करने के लिए यह दिन भी बहुत विशेश माना गया है इस दिन नाग की पूजा और ओम नमह शिवाय का जब करना अत्यंत फलदाई होता है इसके अलावा रुद्रविसे करवाने से भी जातक की कुंडली के कालसर्वदोस में कमी आती है मेश राशी के जातकों के लिए आज का दिन कारी उर्जा को बढ़ाने वाला होगा क्रिया सीलता और आत्मुस्वास बढ़ा रहेगा साजेदारी के काम लावदायक रहेंगे और कारे छित के निरंतर विकास की मान सिक्ता बनी रहेगी धन लाव मन मुताबिक मिलता रहेगा मगर कभी कभार निरने लेने की छमता उत्साह और रचनात्मक सक्रियता में उतार चड़ाओ और मन में शंकालू प्रवृत्ती धन्हानी की आशंका बनी रहेगी महत्पोर निर्णय शाम के बार लेना चाहिए नीजी संबन्द प्रगाड होंगे और सिख्छा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी और वैवाहिक मामलों के लिए शाम का समय अनकूल रहेगा ब्रिश राशी के जातकों के लिए कारी उर्जा में उतार चड़ाव बना रहेगा मानसिक रूप से उगरता बनी रहेगी निर्णय लेने में आकरोस और जल्दबाजी संभावित है स्वाससंबंदी सावधानी रखनी चाहिए और अनावश्य खर्च का संकेत मिलता है हाला कि आर्थिक लाव की स्थिती मन मुताविक बनी रहेगी मगर पहले की चली आ रही योजनाय प्रभावित नहीं होंगी और आपका कार्य सुचारू ढंक से चलता रहेगा साजेदारी के लिए आज का समय उप्यूप्त होगा विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा सैक्ष्डिक कार्यों में प्रयास जारी रखें और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनिकूल रहेगा मिथुन राश के जात्कों के लिए आज का दिन कुछ मामलों में प्रतिकूल माहौल प्रस्तुत कर सकता है मानसिक उत्यजना, उचित निर्णाय लेने में उतार चड़ाव और स्वास संबंधी जटिलताएं संभावित है मगर आठिक लाफ में सहयोग बना रहेगा और कारी वजनाय पूरुवत चलती रहेंगे संतान संबंधी मामलों में और आवशक संसाधनों के उद्देश से निवेश की स्थिती संभावित है मगर शाम के बाद का समय कारी वजनाय में आत्मिश्वास की कमी और भ्रमात्मा की स्थिती के उतार चड़ाव के सुधार के प्रतिक यंद्दित होगा संतान संबंधी आत्मिश्वास में बृद्धी होगी और विद्द्यार्थियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिध्ध होगा करकराशी के जातकों के लिए आज का दिन लावदायक सिध्ध होगा प्रबल शारिरिक उर्जा और सकारात्मत मानसिक इस्थिती बनी रहेगी प्रभाव साली इच्छा सक्ति आपके हर कामों को सरल और सुविधा जनक रूप से संपन करने के लिए सक्षम होगे घर ग्रिहस्ती संबंधी अनकूलता बनी रहेगी चंद्रमा और सुक्र की यूती के कारण कुछ मामलों में भ्रम, वैचारिक, मतभेद, सही निरने लेने में गड़बडी और दोसा रोपण की स्थिती संभावित है संतान संबंधी मामलों में कुछ चिंता लगी रह सकती है और अध्यान अध्यापन में मेहनत करनी पड़ेगी प्रयास जारी रखें वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा और स्वास संबंधी जटिलताओं पर सावधानी अपेक्षित है शिंग रासी के जातकों के लिए आज का समय आठिक दिश्टिकोर से सहयोगी और सकारात्मक रूप से अधिकतर मामलों में सुह फलदाई होगा महतपूर्ण कामों में आपके रचनात्मक प्रयास सार्थक होंगे और कारेच छेतर में विकास की मामसिकता बनी रहेगी साजेदारी के कामों में लाव संभव है और नई कारियोजनाओं के प्रस्ताव मिलते रहेंगे आर्थिक लाव के साथ साथ खर्च की स्थिती भी बनी रहेगी और नीजी संबंद प्रगाड होंगे सरकारी कामों में सहयोग मिलेगा और रुके हुए काम संपन होंगे विद्याथियों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा सफलता संभावित है मगर स्वास संबंदे जटिलताओं पर ध्यान रखना चाहिए कंड्याराशि के जात्कों के लिए धन संबंदी अपेछा हैं पूरी होंगी और आर्थिक लाव का योग बनता है मित्रों वा सहयोगियों से भी लाव संबव है कार योजनाओं की निरंतरता बनी रहेगी और नय प्रस्ताव शामिल होंगे साजेदारी सफल रहेगी नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा साजेदारों से वैचारिक मतभेद, धन हानी, दोसा रोपन, मानसिक और स्थिर्ता का अंदेशा भी बनता है मगर संतान संबंधि सहयोग जारी रहेगा विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा अध्यन अध्यापन में मेहनत करनी पड़ेगी प्रयास जारी रखे और स्वास संबंधि आवर्शक सावधानी बनाए रखे तूला राश के जातकों के लिए कारेच्षित की सावधानिया न्यत्रित करने की प्रबृत्ती संबंधित मामलों में वाद विवाद और अत्रिक्त कारेभार का संकेत मिलता है कारे छेत के प्रती विकास की मानसिक्ता और नई कारियों जिनाओं में व्यस्तता बनी रहेगी प्रस्ताओं को लागू करना और उनका प्रवंधन सुचारू ढंग से होता रहेगा मगर आठिक लाव सामाने रहेगा पारिवारिक पेरणा और बड़ों का सहयोग कामों को सरल बनाएंगे सरकारी कामकाज भूरे होंगे और साजेदारी सफल रहेगी स्वास संबंधी जक्लताओं पर ध्यान रखना चाहिए विद्याधियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिध्ध होगा और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्पूल रहेगा ब्रिष्चिक राशके जात्कों के लिए निरणय लेने की छमता में ब्रिध्धी होगी कारे छमता का पूरा लाव मिलेगा आत्म विश्वास बना रहेगा आर्थिक लाव के सिती सामान रहेगी कारे छेत्र का बिस्तार होगा और साज्य दारी सफल रहेगी मगर साम का समय नकारात्मक विचारों को जन्म देने वाला होगा अंचाही यात्रा की संभावना भी बनी रहेगी और निरणय लेने की छमता में उतार चड़ाव का संकेत मिलता है सुचारू ढंक से चल रहे कुछ कामों में अवरोध की संभावना भी बनती है और संतान संबंधी मामलों में चिंता का माहौल बना रहेगा अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलेगा मगर मेहनत करनी पड़ेगी प्रयास जारी रखे और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्पूल रहेगा धनू राशिके जातकों के लिए आए संबंधी मामलों में सहयोग मिलेगा और पूरी निष्ठा से कारेच्छेत में लगे रहेंगे नई योजनाओं के लावकारी प्रस्ताव सामने आएंगे यथा संब्भव आप उनको लागू करते जाएंगे जिसमें महिला वर्ग की भूमी का महत्पूर्ण होगी मगर साम तक विचारों में अचानक परिवर्तन का दोर संब्भावित है मिरने लेने की छमता में सुधार और सासन सब्भव और अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा संतान संब्भी अनकूलता मिलेगी वैवाहिक प्रस्ताव सफल होंगे विध्यातियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा और स्वास संब्धी जटिलताओं पर ध्यान रखना चाहिए मकर राशी के जात्कों के लिए कारिच्छेत्र के विकास और सुचारू ढंक से चलाते रहने की प्रवरित्ती बनी रहेगी और किसी समारोह में प्रतिनिधित्व करने का मौका मिलेगा आय संब्धी मामलों में सहयोग मिलेगा नीजी निवेश के लिए समय अनकूल है साजेदारी के कामों में सफलता संभावित है मगर शाम के बाद का समय कारिच्छेत्र में अचानक उपलबधी या सफलता का संकेत देता है साजेदारी के कामों में लाव मिलेगा और आपको आत्मिश्वास आने वाली समस्याओं को सुल जाने में सक्षम होगा अध्यान अध्यापन में सफल्दा की उमीद बनती है वाद वीवाद से परहेज करें और स्वास सम्बंदी सावधानी बनाए रखें कुम्भराशी के जात्कों के लिए कारिष्षत में सहयोग मिलेगा और रुके हुए काम संपन्ध होंगे आर्थिक लाव की स्थिती मन मुताविक बनी रहेगी और सासन सत्ता वाधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा नई कारियोजनाव में लावदाया की स्थिती बनी रहेगी नीजी निवेश के लिए समय अनकूल रहेगा मगर साम के बाद का समय भ्रमात्मा की स्थिती को जन्म देगा उत्साह में कमी और कामों में रुकावट का संकेत देता है और बिरोधियों से साजिस की संभावना भी बनती है विद्याथियों को अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी प्रयास जारी रखें, विवादित मामलों से दूर रहें और वाहन सावधानी से चलाएं मीन राशी के जात्कों के लिए स्वास संभन्धी जटिलताएं मानसी को इस्थिरता मन में नकारात्मक विचारों का पैदा होना और कारे छेत में रुकावट का संकेत देता है कारे उर्जा में कमी और आत्मिश्वास में उतार चड़ाओ लगा रहेगा हाला कि आय संभन्धी मामले और नीजी निवेश के लिए समय अनकूल रहेगा महत्वों निर्णाय कल के लिए टाल दें स्वास संभन्धी जटिलताओं पर ध्यान रखें और मानसीक शांती के लिए ब्यायायाम वा योगा करना चाहिए संतान संभन्धी मामलों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा और अध्यान अध्यापन में प्रयास जारी रखें अधिक जोखिम वाले कामों से बचें और वाहन सावधानी से चलाएं आज के लिए वस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाय